श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपको पंडित प्रदीप जी मिश्रा जी द्वारा बताया गया नवरात्रि में किया जाने वाला तीन उपाय बताऊंगी। ये उपाय इस प्रकार है। पहला उपाय Mangalvivah hetu upay, दूसरा Pati-patni me madursambandh hetu upay और तीसरा यदि पति दूसरी स्त्री का संग कर लिया है इससे बचने हेतु उपाय इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। पर आप सभी ध्यान रखें कि ये तीनों उपाय आपको नवरात्रि में ही करना है। तो आइए अब जानते हैं नवरात्रि में किए जाने वाले उपायों के बारे में। तो सबसे पहला उपाय जो है Mangalvivah hetu upay। जिस बेटा बेटी का विवाह नहीं हो रहा है, विवाह की उम्र निकलती जा रही है, तो उन बेटा बेटी से निवेदन है कि नवरात्रि की पंचमी तिथि जो कि 7 अक्टूबर दिन सोमवार को है, उस दिन आपको ये उपाय करना है। उपाय के लिए आपको एक आम का पत्ता लेना है और उस आम के पत्ते पर अब आपको दो स्वास्तिक बनाना है। दोनों स्वास्तिक अलग-अलग चीज़ों से बनाना है। तो सबसे पहले आम के पत्ते को सीधी तरह से रख लें और पहला स्वास्तिक आपको कुमकुम से बनाना है और दूसरा स्वास्तिक आपको हल्दी से बनाना है। दोनों स्वास्तिक आपको आम के पत्ते पर बनाना है। तो दोनों स्वास्तिक बना लेने के बाद अब हमें चावल लेना है। सबसे पहले थोड़े से चावल में हम कुमकुम मिलाकर कुमकुम वाला चावल बना लेंगे और थोड़ा सा चावल में हल्दी मिलाकर हल्दी वाला चावल बना लेंगे। तो इस तरह हमारे पास थोड़ा सा कुमकुम वाला चावल और थोड़ा सा हल्दी वाला चावल तैयार हो जाता है। अब सबसे पहले हमने जो आम के पत्ते पर कुमकुम से स्वास्तिक बनाया था उस पर थोड़ा सा हल्दी का चावल रख देंगे और उसके बाद हमने जो दूसरा हल्दी वाला स्वास्तिक बनाया था उसके ऊपर थोड़ा सा कुमकुम वाला चावल रख देंगे। इस तरह आम के पत्ते पर दोनों स्वास्तिक पर हम हल्दी और कुमकुम का चावल रखने के बाद जिस बेटा बेटी का विवाह नहीं हो रहा है उन बेटा बेटी के हाथ से इस पत्ते को हम नीम के पेड़ के नीचे रखवा देंगे। नीम के पेड़ के नीचे आप जब रखें तो अपना नाम और गोत्र बोलकर इस आम के पत्ते को नीम के पेड़ के नीचे रख दें। इस उपाय को माँ अपने बच्चे का नाम गोत्र बोलकर कर सकती है, लेकिन इस उपाय को आपको नवरात्रि में पंचमी तिथि के दिन ही करना है। तो ये रहा नवरात्रि की पंचमी तिथि पर Mangalvivah hetu upay की संपूर्ण विधि। अब इसके बाद हम जानते हैं कि नवरात्रि में किए जाने वाले और दो उपाय कौन से हैं। तो यदि हमारी कोई कामना होती है, यदि हम हमको कुछ पाने की इच्छा होती है, तो हमें नवरात्रि में जगत जननी की आराधना करना चाहिए। Pati-patni में क्लेश चल रहा है तो माता के मंदिर में माता जी को मक्खन का भोग लगाएं, आपस में प्रेम बढ़ जाएगा और क्लेश भी खत्म हो जाएगा। नवरात्रि में किए जाने वाला तीसरा उपाय है जो कि इस प्रकार है।
यदि आपको ऐसा लगता है कि पति किसी अन्य स्त्री के चक्कर में है, परिवार टूट रहा है, बात तलाक तक पहुंच गई है, तो माता के मंदिर पर आप ध्वजा पर मक्खन लगवा कर लगवा दीजिए। इस उपाय से आपको ज़रूर लाभ मिलेगा। तो ये सभी उपाय आपको नवरात्रि के दिनों में करने हैं। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरे द्वारा बताई गई नवरात्रि के नौ दिनों में किए जाने वाले उपाय की विधि अच्छे से समझ में आ गई होगी। यदि आपको उपाय को समझने में अभी भी कोई परेशानी या दिक्कत आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव, जय माता दी।